हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम केमिस्ट्री के इंपॉर्टेंट questions देखेंगे। बाकी रिमेनिंग जो पार्ट होंगे, बिकॉज हम टोटल हंड्रेड questions करेंगे, बाकी जो पार्ट्स होंगे हम नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारा first question. The compounds having same molecular formula but different in their structure is called. वह यौगिक जिनके अणुसूत्र समान होते हैं लेकिन संरचना भिन्न होती है, उसे क्या कहते हैं हम? और इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए, आइसोमर्स। बिकॉज इनका देखिए जो इनका मूलभूत जो इनका केमिकल फॉर्मूला होगा वो आपका सेम रहेगा, बस उससे स्ट्रक्चर्स चेंज होते जाएंगे, कभी यहाँ पर कभी मान लीजिए ऐसे मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। बाकी तो जो केमिस्ट्री पढ़ते हैं उन्हें ज़्यादा पता होगा, उन्हें आइसोमेरिज्म वगैरह पढ़ा होगा केमिस्ट्री में, शायद इलेवेंथ में है या शायद ट्वेल्थ में है। और अगर हम बात करते हैं आइसोटोप्स, आइसोटोप्स आपके क्या होते हैं, इन्हें कहते हैं हम आ, समस्थानिक। आई थिंक मैं राइट हूँ, समस्थानिक हम इन्हें कहते हैं। और आइसोबार्स होते हैं आपके समभारिक, ये कुछ ऐसा ही होता है। तो आइसोटोप्स क्या आते हैं, जिनका आपका आपने याद रखना है, जिनका एटॉमिक नंबर जिसे हम कहते हैं परमाणु जो संख्या होती है वो अलग, परमाणु संख्या जो होती है आपकी वो सेम होती है, बट जो आपका मास नंबर जिसे हम कहते हैं द्रव्यमान संख्या वो डिफरेंट होती है, उसे कहते हैं हम आइसोटोप। जैसे अगर हम हाइड्रोजन की बात करें तो हाइड्रोजन का अगर हम देखें ये हो जाता है आपका आ, प्रोटियम, फिर ये होता है आपका ड्यूटीरियम, फिर ये आपका होता है ट्राइटियम। यानी कि देखिए यहाँ पे हाइड्रोजन सेम है, ठीक है, बट अगर हम बात करते हैं इसके जो एटॉमिक नंबर है वो सेम है, ये एटॉमिक नंबर है नीचे, ठीक है, यहाँ पर वन आएगा, एटॉमिक नंबर सेम है, बट जो इसके मास नंबर है यानी कि जो द्रव्यमान है वो अलग है, ठीक है, मास नंबर इसका जो है वो अलग है। तो आपने याद रखना है, आपसे कई बार पूछा जाता है कि हाइड्रोजन के आपको आइसोटोप्स के नाम बताने, तो आपने बताना है प्रोटियम, ड्यूटीरियम एंड ट्राइटीरियम। इस तरीके से अगर हम बात करते हैं आइसोबार्स की, जिनके आइसोबार से आपने याद रखना है भार से भार, भार मतलब आपने द्रव्यमान याद रख लेना है यहाँ से, यानी कि एटॉमिक जो आपका एटॉमिक मास होगा यानी कि जो द्रव्यमान होगा वो आपका सेम होगा, लेकिन जो आपका एटॉमिक नंबर यानी कि परमाणु संख्या होगी वो डिफरेंट होगी। तो आपने याद रखना। जैसे अगर हम बात करते हैं क्लोरीन की, ठीक है, क्लोरीन हो गया, फिर आपका जो आर्गन हो गया, ठीक है, इनका अगर आप देखें इनका जो एटॉमिक मास है या द्रव्यमान है वो सेम है, ठीक है। तो बाकी जो चीज़ें हैं और इनके जो एटॉमिक नंबर है वो डिफरेंट है, तो आप यहाँ से याद रख सकते हैं। एलोट्रॉप्स क्या होते हैं, वो होते हैं आपके अपरूप। जैसे आपसे पूछ लिया जाता है कि कार्बन के कोई दो अपरूप बताएं, तो कार्बन के दो अपरूप क्या हो सकते हैं आपके पास, डायमंड यानी कि हीरा और ग्रेफाइट। और देखिए जो प्योरेस्ट फॉर्म होती है कार्बन की वो क्या होती है, वो होती है आपकी डायमंड। और आपसे ये भी Question पूछा जाता है कि जो डायमंड होता है उसमें कौन सा फिनोमिना होता है जिसकी वजह से ये चमकता है, तो आपने याद रखना है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, जिसे हम कहते हैं पूर्णतः आंतरिक परावर्तन, हिंदी में शायद इसे एग्जैक्ट यही कहते हैं, तो आपने ये भी याद रखना है। और आपको एक पूछा जाता है कि सी सिक्सटी बकमिंस्टर फुलरीन के नाम से एक कंपाउंड जाना जाता है, ठीक है, आप इसे भी याद रख सकते हैं। इसकी जो शेप होती है वो फुटबॉल की तरह होती है, इस तरीके से आप इसे याद रख सकते हैं। Which of the following fuel causes minimum environmental pollution, कौन सा ईंधन जो है आपका वो न्यूनतम पर्यावरण प्रदूषण करता है? तो आपको पता है डीजल तो आपका बहुत पॉल्यूशन करता है, कोल भी यानी कि कोयला, हाइड्रोजन, केरोसिन, केरोसिन भी। हाइड्रोजन देखिए आपका बहुत कम पॉल्यूशन करता है और इसे ही हम फ्यूचर फ्यूल के नाम से भी जानते हैं, तो आपने ये याद रखना है। आने वाले टाइम में ये हम ज़्यादा यूज़ करेंगे इफ़ पॉसिबल, इस पर अभी भी वर्क चल रहा है। Alcohol obtained in the saponification processes, साबुनीकरण प्रक्रिया में प्राप्त अल्कोहल कैसे हम प्राप्त कैसे करते हैं और कौन सा अल्कोहल होता है वो, तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है आपका option D glycerol. Which of the following fibre is made from the natural raw material, कौन सा फाइबर प्राकृतिक कच्चे माल से बनाया बनाया जाता है? तो अगर हम इसका जो राइट आंसर देखें तो ये है आपका rayon. Option A is the right answer. Sodium citrate is a salt and is used in, sodium citrate एक सॉल्ट है, <coughs> एक नमक है, लवण है, और इसे आप किसके रूप में प्रयोग करते हैं, कहाँ आप इसे यूज़ करते हैं? तो इसे यूज़ करते हैं आप टू मेक सोप, साबुन बनाने में आप इसे यूज़ करते हैं। Which of the following vegetables oil does not contain essential fatty acid, कौन से वनस्पति तेल में आपके पास एसेंशियल यानी कि ज़रूरत फैटी एसिड नहीं होता है? <coughs> तो इसका जो हमारे पास राइट आंसर है वो है आपका सनफ्लावर ऑयल, जिसे हम सूर्यमुखी कहते हैं। In honey which one of the following sugar predominates, शहद में निम्नलिखित में से कौन सी शर्करा सबसे ज़्यादा होती है? <coughs> तो इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी फ्रक्टोज। तो देखिए सुक्रोज जो होती है, फ्रक्टोज जो होती है आपकी वो जनरली फ्रूट्स में पाई जाती है, इसीलिए इसका जो नाम है वो फ्रक्टोज है। और जो सबसे ज़्यादा स्वीटेस्ट होती है या मीठी होती है वो आपकी जो शर्करा होती है कौन सी, फ्रक्टोज ही होती है। और दूध में कौन सी होती है, दूध में होती है आपके पास लैक्टोज। ये आपने याद रखना है, Question पहले पूछा गया है।
Which one of the following is artificial sweetener? कौन सा इसमें कृत्रिम स्वीटनर है जो मतलब मिठास ऐड करते हैं, ठीक है, नेचुरल नहीं है और आर्टिफिशियल होते हैं। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी, तो sorry option C, sucralose. Option C is the right answer. Enzymes are, enzymes देखिए कुछ Questions ऐसे हैं जहाँ पर मैंने उन्हें ट्रांसलेट नहीं किया because, अ, वहाँ पर ट्रांसलेशन की शायद ज़रूरत नहीं बनती है। तो एंजाइम्स को आप हिंदी में भी एंजाइम्स ही कहते हैं। एंजाइम्स क्या है? कार्बोहाइड्रेट्स हैं, प्रोटीन्स है, लिपिड है या स्टेरो-, अ, स्टेरॉइड्स हैं। तो जो आपके एंजाइम्स होते हैं वो क्या होते हैं? वो आपके होते हैं option B proteins. Which of the following type of coal produce no smoke on burning? देखिए सारे आपके कोल के टाइप्स हैं और आपसे पूछ-, Question पूछा गया कि कौन सा कोल जो है वो जलने पर, अ, आपकी जो धुआँ नहीं छोड़ता है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है वो है आपका option C bituminous. Which of the following use as a sowing agent in the preparation of soft drinks? Soft drink जो आपकी होती है उनमें हम कौन सा, अ, सोइंग एजेंट यूज़ करते हैं? तो देखिए जैसे आप देखिए, आप खुद देखिए, जब हम गूगल से ऑटोमेटिक ट्रांसलेशन यूज़ करते हैं तो ये सोइंग का मतलब ये खेत वाली इसने बुआई वाला यहाँ पर ऐड कर दिया जो कि गलत होता है। तो इसी तरीके से मैं ज़्यादा ट्रांसलेशन नहीं करता हूँ। तो यहाँ पर जो आंसर होगा यहाँ पर है आपका phosphoric acid. Option A is the right answer. Which of the following is called the philosopher's wool? Philosopher's wool किसे कहते हैं? तो <coughs> इसका जो हमारा राइट आंसर है option B zinc oxide. Which of the following does not contain silver? देखिए बहुत बार Question पूछा जाता है कि किसमें सिल्वर नहीं है या चांदी नहीं है। तो आपका जो जर्मन, जर्मन सिल्वर होता है उसमें सच में ही चांदी नहीं होती है। तो ये Question बार बार पूछा जाता है। Heating of an ore below its melting point in the absence of air is, जब आप किसी अयस्क को वायु की अनुपस्थिति में उसके मेल्टिंग पॉइंट यानी कि गलनांक से नीचे गर्म करते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं? उसे कहते हैं हम कैल्सिनेशंस। और जो आपकी स्मेल्टिंग होती है, स्मेल्टिंग में क्या होता है कि आप जो आपका ओर हो जाता है, अयस्क होता है, उसको आप हीट देते हैं ताकि हीट होने पर वो जो उसकी बेस मेटल है आप उससे निकाल सकें, एक्सट्रैक्ट कर सकें, वो होती है आपकी, अ, smelting. Which is natural colloid? कौन सा प्राकृतिक कोलाइड है? तो जो हमारा ब्लड होता है वो आपका नेचुरल कोलाइड होता है, आपको ये याद रखना होगा।
The metal use to recover copper from a solution of copper sulphate is, copper sulphate के विलयन से कॉपर निकालने के लिए प्रयुक्त धातु कौन सी है? तो इसका जो हमारा राइट आंसर है यहाँ पर आएगा आपके पास option D iron. The metallurgical process in which metal is obtained in a fused state is called. धातु कर्मिक प्रक्रिया जिसमें एक धातु एक मिश्रित अवस्था में प्राप्त की जाती है क्या कहलाती है? तो इसका जो हमारा राइट आंसर है option A smelting. The most, देखिए यहाँ पे फ्रोथ फ्लोटेशन भी है, ये Question आपसे आया था, फ्रोथ फ्लोटेशन वाला process. The most commonly use bleaching agent is, bleaching agent आपको पता ही है क्या होते हैं, तो सबसे कॉमन जो हम ब्लीचिंग एजेंट कौन सा यूज़ करते हैं वो है आपका ऑप्शन सी क्लोरीन। और क्लोरीन को हम एज अ डिसइनफेक्टेंट भी यूज़ करते हैं, आप सभी को पता है। जैसे आजकल हमारे आर ओज आते हैं या यूवी, आपके घर में जो फिल्टर्स आते हैं, वाटर फिल्टर्स आते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रिक फिल्टर्स आते हैं, तो वहाँ पे उसमें हम यूवीज रे, यूवी रेज को भी यूज़ करते हैं। The nucleus of an hydrogen atom consist of, hydrogen परमाणु के नाभिक में कितने प्रोटॉन्स होते हैं इसके बारे में आपको बताना है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है option A one proton only. The heat required to raise the temperature of body by one K is called, शरीर के तापमान को एक केल्विन तक बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा क्या कहलाती है? तो इसे कहते हैं हम option B thermal capacity. The nuclear the nuclear particle which are assumed to hold the nucleons together are, नाभिकीय कण जिन्हें अनाभिकों को एक साथ धारण करने वाले कण को क्या कहा जाता है, उसे कहते हैं हम option C, option D mesons. The metal that is use as a catalyst in the hydrogenation of oil is, ये Question बार बार पूछा जाता है, ठीक है। तेलों के हाइड्रोजनीकरण में आप कौन से उत्प्रेरक या कैटलिस्ट का उपयोग करते हैं, बार बार पूछा जाता है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर है option A nickel, option is the right answer. The most abundant rare gas in the atmosphere is, वायुमंडल में सबसे प्रचुर मात्रा में दुर्लभ गैस कौन सी है? तो इसका जो हमारा राइट आंसर है option C argon. The ore which is found in the abundance in India, Bharat में प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला अयस्क कौन सा है? तो ये इसका जो राइट आंसर है option A monazite. The inherited traits of organism are controlled by, किसी जीव के वंशागत लक्षण किसके द्वारा नियंत्रित किए जाते हैं? तो इसका जो हमारा राइट आंसर है ऑप्शन सी डीएनए मॉलिक्यूल्स। देखिए ये सारे Questions मैंने अभी बनाए हैं हंड्रेड Question, तो हम इसे जल्दी से जल्दी निपटा लेंगे, बट I hope इतने Questions आपने पहले पढ़े भी होंगे, और देखिए नए Question हैं, बार बार मैं आपको वही Questions कराता जाऊँ, वो आपने पहले भी कर लिए होंगे तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो बाकी Questions हम यहाँ से देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then have a good time, take care.